वेलकम टो मैं चैनल राज सुपर पेजन में आप सभी भाईयों का तहीं दिल से स्वागत है और आशा करता हूं कि आप सभी भाईयों अच्छे से होंगे खुदा बंद आपको अच्छा रखे चाहिए आप जाम भी रहें तो भाईयों कुछ कबूतर आ चुके हैं अपने पा यह है फर्स्ट पेर कच्ची पिली आँखों में ललसरे को बुतर है टोपी दार ललसरे को बुतर है यह फर्स्ट पेर है अराम से आपको शौक कराते हैं फिरेंग की आँखों का भी आप सभी भाईयों को आज शौक कराएंगे तो बहुत से भाई संडे को काफी कोल कर रहे तो यह फर्स्ट पेर प्योर नसलों के कबूतर है कोई बाई वेट करेगा तो उसका वेट जाय नहीं होगा ऐसे कबूतर है ठीक है तो यह है नर्की आंखे लाज जवाब आंखें लाज जवाब यह है फर्स्ट पेर का नर्की आखों का शौक ठेक है जी खलो से देख सकते हैं गजब आखें और जितने भी कबूतर है प्योर नसलों वाले कबूतर है बहुत अच्छे खिलाडी के कबूतर है और सभी के सभी जोड़े वाले कबूतर है ठीक है जो खिलाडी बंदा वाई वो तो बता देगा कुछ चीज है या नहीं है ठीक है तो नेक्स्ट पेर का आपको शौक कराते हैं यह है नेक्स्ट पेर तिल कटा नर है पामोज और मकोई इसकी मादिन है आखें दोनों की बिल्कुल खोपड़ी से बाहर ठीक है जी तो इत्मिन से शौक करें आज यह देखो जी तिल कटा नर है और मकोई इसकी मादिने इनकी भी आखो का आपको शौक कराएंगे तो जितने भी पेर आएं लाजवा पेर आएं हैं जो कोई बाई लेकर जाएगा वेट करेगा तो वेट जाया नहीं होगा तो यह देख सकते हो आप इनकी आखो का शो कराता हूं मैं सब भी बाईयों को बहुत भी बेहतर ने कब उतर भी जेत्ने वी आज कब उतर आएं हैं और सब जोड़ो वाले कब उतर है क्योकर अभी हैं हैं नर की आख तो यह नर की आखें तिल लिपा वहत्ता हुँआ और ये है नर्की इधर की आंक ठीक है जी अब आपको मादिन की आंकों का शोब कराते हैं लाजवाब आंक है इनकी सब की खिलाडी बन्दा तो पहचान लेगा चीज है क्या और अब मादिन की आंकों का शोब कराते हैं चप्टिक खोपड़ी के अंदर मादिन है बिल्कुल चप्टिक खोपड़ी है इस मादिन की यह देख लोग इदर से लाज जवाब ऐसी चीज़े भाई कोई चट पे चड़ने भी ने देता देखने के लिए जो चीज़े हम साड़े साथ सो रुपर में आप लोगों को दे रहे हैं और उसके बावज़ुद इतनी गरंटी भी दे रहे हैं कि कोई अगर प्रोबलम आती है तो उसके बावज़ुद भी हम हाई होतों और ये है इसका नम से एसी चीज़े भाई कोई भी बंडा मैं कहता हूं कि हम ने वो कुटे Express कि अरा आप सब भाई बी कुटे बाजी कर रहे हैं ऐसी चीज़े कोई दिखाता भी नहीं ऑन एच ठीक है तो डॉक्ट साब ने पिछल जब हमने ओपनिंग करीब दिल्ली दुकान पर बार्षा गाउं में तो वह हर्याना और दिल्ली के बोडर पर पर पड़ता है बार्षा जो है तो भाई यह देखो नर्की आंखे लाजवाव आंखे तो डॉक्ट साब ने वहां पर दुका करेते हम तो रहने बोला कि महें गगाये को काट रहे हैं और यह बात हकीकत है ऐसे कबूतर भाई साफ 10 10 000 में हमने पहले बहुत करें लिए हैं है ठीक है तो हमने काम यह शिरूए कि हमने को बिजनस बनाना है यह मादिर क्या आँखे बिल्कुल कच्छी पी रेंखों में पेर दिखाते हैं जो हरी आंखो में लाल चिने हैं और हरी आंखो में यह देखो यह इधर नहीं हैं और जो पिछ्छ वह इसकी मांधी में जी यह दोनो को की डोनों हरी आखो में जिसकिसी बाइको चाहिए तब वो आसकता है मैं इनकी आँको का शोक रहता हूँ आप सभीगए को आपको सबेसा कर ये इनकी हर या यांक है शैद आपको नजर आ रही है घजै कि बाई को यह कबूतर की इदर की आंग है लाइव जो हर यांक दिख रही है वो इसकी कैमरे में नहीं आरी भाई हो ठीक है यह बिल्कुल ग्रीन आइज के कबूतर है और दिखती है और एक जोड़ा भाईयो यह है कच्ची पिले आँखों में नर है और पीली आँखों में मादिन है कबूतर के बिल्कुल जामनी पंजे हैं और इनकी जो गरंटी भाई ने दिया है इनकी फुल गरंटी हमें दी है आठ आठ दस दस गरंटे की बच्चों तक की गरंटी है ठीक है जितने भी आज कबूतर आई है तो यह देखो आप शोंक करो यह है कबूतर और यह है इसकी माद ठीक है जी देख सकते हो आप बाकि खिलाड़ी बंदे को यार इतनी चीज़े बोलने की शायद जरूरत नहीं नहीं होते है क्योंकि ऊसको पता इसकी नॉलेज के साथ से वो चीज कैसी ही दिखाई दे रही है और कैसी नहीं ठीक है यह देख सकते हो आप एक यह पिर है अब आपको इनकी आखो कराते यह देखो जी यह इशे नर की आंखे आपको अच्छी तरीकी से नजर आरे होगी ये हैं नरकी इधर की इंप मत मत जिधिए अब को मादन की टारा हैं। एक पिछे मिनें एक पिक्चर डाली थी कि कई भायों ने बोला कि जो थीम आपने डाल रखी है वो कबूतरों का आपने शोक नहीं कराया हुआ तो इन कबूतरों का मैं आपको शोक करा रहा हूँ जो मैंने पिछली वीडियो के थीम में लगाये थे लाल कबूतर थे कच्ची पिली आँखों में ठीक है जी वैसे इसके आँखे अच्छी तरीके से नजर नहीं आ रहे हैं मैं आपको क्लोज से जब आँखों का शोक कराता हूँ तो आपको पता चलेगा कि इसकी आँख रियालिटी में है क्या ठीक है और जो बंदा किलाडियो को वो बता देगा यह देखो गजब आंखे अंखे अब इसकी इदर की आंखे अंखे यह है मादिन की आंखे ठीक है जी तो जिसके सी बाइकवान आज वो आ सकता है हर्याना करनाल के पास असंध तो थैंक यू सो मच और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए अगरो भाईयू ताकि आप तक भी करता है